डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल Lucknow Gurukul पर। आज हम लाए हैं Lucknow university BA 1st semester के लिए सोशोलॉजी के पेपर का रिव्यू, ठीक है, जिसमें आज हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन टू सोशोलॉजी, जो पेपर फर्स्ट है आपका बीए 1st semester students के लिए लखनऊ यूनिवर्सिटी के, ठीक है। देखेंगे कि कैसा क्वेश्चन पेपर रहा है। आपको पता है कि डिस्क्रिप्टिव एग्जाम है, होता रहा है अभी तक, ठीक है। आगे क्या पैटर्न होगा आपको इन्फॉर्म किया जाएगा जैसे ही कोई ऑफिशियल अपडेट आई है। फिलहाल इसी पैटर्न पे आपके पेपर भी हुआ था, जिसमें 10 में से आपको केवल 5 Questions करने थे, कोई भी 5 करने थे, कोई बाध्यता नहीं थी कि आपको यही करने हैं। 10 में से कोई 5 Questions आपको करने होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर नोट में आपको साफ साफ देखने को मिल जाएगा, answer any 5 questions and all questions carry equal marks, ठीक है। हर प्रश्न यानी कि 10 नंबर जो 10 क्वेश्चन है आपके, इन 10 प्रश्न 10 Questions का प्रत्येक प्रश्न आपका 15 नंबर यहाँ पे कैरी करेगा, ठीक है। हर प्रश्न आपका 15 नंबर का होगा, उसमें से आपका यहाँ पर नंबर दिया जाएगा। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। What is sociology and discuss its nature and scope. समाजशास्त्र क्या है, इसकी प्रकृति और इसके विषय क्षेत्र की यहाँ पर व्याख्या करनी है। ध्यान रहे कि अगर आप सिर्फ ये क्वेश्चन सॉल्व करके आते हैं, ये वाला पोर्शन नहीं करते हैं कि इसकी प्रकृति और इसके क्षेत्र के बारे में, तो आपको 15 में से बहुत ही कम नंबर मिलेंगे, ठीक है। तो एक प्रकार से इनडायरेक्टली भी इसका वेटेज डिवाइड होता है, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन में दो क्वेश्चन से एक साथ पूछा है तो आपको दोनों का आंसर यहाँ पर लिखकर आना होगा, ठीक है। फिलहाल बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है define culture, discuss its basic features. Sanskrit को परिभाषित करना है और इसकी बुनियादी विशेषताओं की यहाँ पर चर्चा करनी है। ठीक इसी प्रकार यहाँ पर अगर आप सिर्फ परिभाषा दे देते हैं, इसकी बुनियादी विशेषताओं की व्याख्या नहीं करते हैं, तो पूरे 15 नंबर में आपके काउंट नहीं होंगे, आपको कम ही नंबर मिलेंगे, ठीक है। हो सकता है साढ़े सात, साढ़े सात नंबर में आपका डिवाइडेशन हो यहाँ पर वेटेज का, ठीक है। फिलहाल अगर अगला देखते हैं कि what do you mean by civilization and discuss its features. सभ्यता से आप क्या क्या आशय है, उनकी विशेषताओं का यहाँ पर व्याख्या करनी है। कुल मिला के प्रश्न में जो पूछ रहा है उसको एक्सप्लेन करके आना है आपको, ठीक है। अगर आपकी यहाँ पर विशेषताएं पूछ रहा है विशेषता, अगर व्याख्या पूछ रहा है व्याख्या, अगर दोनों पूछ रहा है तो दोनों, अगर कोई एक करके आते हो दोनों पूछ रहा है तो आपको उस कोई एक के ही नंबर मिलेंगे, उन दोनों को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखनी है। अगला प्रश्न है कि define community different differentiate between association and community. समुदाय को परिभाषित करना है, समिति एवं समुदाय के यहाँ पर जो अंतर है उसको भी यहाँ पर स्पष्ट करना है, सॉरी डिफरेंशिएट लिखा है, ठीक है। तो डिफरेंशिएट यहाँ पर आपको करना है। अगला है प्रश्न है कि डिस्कस यहाँ पर प्रैक्टिकल सिग्निफिकेंस ऑफ सोशोलॉजी, समाजशास्त्र के व्यवहारिक महत्व का यहाँ पर आपको व्याख्या करना है। अगला प्रश्न है कि describe the relationship between history and sociology, ठीक है। समाजशास्त्र व इतिहास के मध्य जो संबंध है उसको यहाँ पर आपको व्याख्या करनी है। अगला प्रश्न है कि differentiate between nation and state, राष्ट्र और राज्य के मध्य आपको अंतर करना है प्रश्न नंबर 7 में, ठीक है। जो प्रश्न आपको आ रहा हो अच्छे से वो आपको कंडक्ट यहाँ पर करना है। अगला है explain education as an agency of social control, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। हिंदी में अगर इसका देखें तो होगा कि शिक्षा की सामाजिक नियंत्रण की एजेंसी के रूप में आपको यहाँ पर व्याख्या करनी है। अगला प्रश्न है कि define multiculturalism and differentiate between the cultural pluralism and multiculturalism, ठीक है। बहुल संस्कृतिवाद को आपको परिभाषित करना है और संस्कृतिवाद सॉरी सांस्कृतिक बहुलवाद है वह बहुल सांस्कृतिकवाद क्या है, इसमें आपको डिफरेंट कर, डिफरेंशिएट करना है, अंतर करना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि by primary groups I mean those who characterized by face to face association and cooperation, explain करना है। ये जो कथन है इस कथन की आपको व्याख्या करनी है। तो 10 प्रश्न आपके टोटल पूछे जाएंगे जिसमें से आपको 5 करना है। प्रश्न को अच्छे से पढ़िएगा, जो पूछ रहा है वही आपको आंसर देना है। अगर आप Lucknow Gurukul से कुछ भी यहाँ पर बेनिफिट पा रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो। बस आपको काम करना है कि वीडियो को शेयर करना है अपने फ्रेंड सर्कल तक, आप अपने तक ही मत रखिएगा, अपने फ्रेंड सर्कल में जरूर शेयर कीजिएगा अगर उनके लिए ये यहाँ पर सहायक है तो, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर दीजिएगा, कोई बात देता नहीं है, अच्छी नहीं लगी आप लोग अनलाइक कर सकते हैं, लेकिन शेयर करना ना भूलें। हमारे साथ जुड़ने के लिए फिलहाल आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।